हेलो फ्रेंड, आज बात करते हैं गेंदे के बारे में। इसको घर में store kaise Karen और इसके फ़ायदे। तो बात ये देखिए, अब ये सूखने के घर पे आ रहा है तो मैं फेंकूँगी नहीं, सूखने भी नहीं दूँगी, तोड़ के रख लूँगी। और ये देखिए, इस फूल में भी फूल है यहाँ पे, ये देखिए पंखुड़ियाँ सूख गई है और ये बिल्कुल फ्रेश है। इसी के अंदर से अंदर से अंदर से ये देखिए गिर गया। ये देखिए, इसका फ़ायदा ये है कि आप इसको घर में रखेंगे तो मच्छर भी नहीं आते हैं। दूसरा क्या, इसका उपयोग आप फेस पैक के रूप में भी कर सकते हैं। और अगर आपको फेस पैक चाहिएगा तो बताइएगा ज़रूर, मैं बताऊंगी। तो चलिए आइए देखते हैं इसको सुखाते कैसे हैं। ये मैंने ले लिया है, इसकी कुछ फूल है। अब इसको सुखाना कैसे है, कुछ तो क्या है, ये देखिए इस तरह पहले रहेगा, दो चार दिन के बाद इसकी हालत ऐसी कुछ हो जाएगी और बाद में सूख के ऐसे हो जाएंगे। तो इसको ये देखिए, ये मेरी फ्रेंड मांगे कि सरिता सूख गया तो मुझे दे देना थोड़ा, दो चार फूल सूख जाएगा तो, तो मैं उस उनके लिए रखी हूँ, उनको भिजवाऊँगी। और ये, ये देखिए, इसको मैं करती हूँ, आवाज़ आएगी। देखिए बिल्कुल सूख गया है। तो अगर आपको बीज के लिए उपयोग करना है तो इसके पीछे वाला, इसमें तो काला है नहीं, दूसरा दिखाती हूँ। ये देखिए कुछ इस टाइप है ये काला काला। ये देखिए ये काला वाला, इसी से भी बन जाएगा पौधा हमारा। इसको फेस पैक पे लग लगाइए, चकते पे लग, घाव हो जाता है उस पे लगाइए। अगर आपको इसकी चाय पीनी है तो इसकी पंखुड़ियाँ का उबाल के पानी, एक गिलास पानी डालिए, थोड़ा ये डालिए और आधा रह जाए तो पी लीजिए। आप उसमें शहद भी डाल सकते हैं और अच्छा फ़ायदा करता है। और सुखाना कैसे, आप बाल को, अगर आपके घर में धूप नहीं आती, जैसे मेरे ठंडियों में कम धूप आती है, तो मैं इसको बालकोनी में रख दूंगी और सूख के ऐसा बन जाएगा। और अगर आपका टीनामेंट है तो आप इसको छत पे रख दीजिए या आंगन में रख दीजिए, सूख जाएगा। मिलते हैं किसी और टॉपिक के साथ। नमस्कार।